तोते बुलबुल, आज या कल मेरे अंडे में से मेरा मासूम सा बच्चा निकल जाएगा। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मैं मम्मा बन जाऊंगी, मैं उसके लिए भोजन ढूंढूंगी और उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखूंगी।
हम्म मीनू चिड़िया, ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम्हारा बरसों का सपना अब पूरा हो जाएगा।
मीनू चिड़िया के पति सोनू चिड़िया का एक महीने पहले ही एक हादसे में देहांत हो गया था, जिस वजह से मीनू चिड़िया बहुत ज़्यादा उदास रहती थी। पर अब दोबारा से मीनू चिड़िया के जीवन में खुशियाँ आ रही थीं। वहीं दूसरी ओर रानी कौवी ने भी एक अंडा दिया हुआ था और उसके अंडे में से भी नन्हा कौवा निकलने वाला था।
कालू जी, देख रहे हो पक्षियों को? मीनू चिड़िया ने जो अंडा दिया है उस पर पक्षी कितने ज्यादा खुश हैं, जैसे किसी महारानी ने अंडा दिया हो। और एक मैं हूँ, मेरे पास तो अब तक कोई भी पक्षी नहीं आया। रानी, तुम तो बस ही करो यार, मीनू चिड़िया से जलती रहना बस तुम। मीनू चिड़िया ना तुम्हारी तरह चालाक और शातिर नहीं है, वे बहुत मासूम और रहम दिल है, इसीलिए सब पक्षी उसे बहुत पसंद करते हैं। और मुझे तो बहुत खुशी है कि अब मीनू चिड़िया भी सोनू चिड़िया के जाने के बाद अपने बेटे के साथ बहुत ज्यादा खुश रहेगी। चुप करें कालू जी, आप चुप करें, मीनू चिड़िया का नाम भी ना लेना अब। आप जानते नहीं हैं मेरे अंदर कितनी आग लगी है। जब तक मैं मीनू चिड़िया की ये खुशी खत्म नहीं कर देती मुझे सुकून नहीं मिलेगा। मैं तुमसे कह देता हूँ रानी, अगर तुमने कुछ भी ऐसा वैसा किया तो याद रखना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
बस फिर दो दिन बाद रानी कौवी के अंडे में से मासूम सा कौवा निकल जाता है और वहीं मीनू चिड़िया के इंतजार की घड़ियां भी खत्म होती हैं और उसके अंडे में से भी उसका मासूम सा बच्चा निकल जाता है।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
हाय रे मेरा बेटा, मेरा बेटा कितना प्यारा है। बस आज से मैंने इसका नाम मानो चिड़ा रखा है।
वाकई में मीनू चिड़िया, तुम्हारा मानो चिड़ा तो बहुत सुंदर है, बिल्कुल तुम पर गया है।
हाँ तोते, काश के सोनू चिड़े आज जिंदा होते तो आज वे अपने बेटे को देखकर कितना ज्यादा खुश होते।
अरे मीनू चिड़िया, खुशी का मौका है, अब तुम दोबारा से उदास ना हो।
दूसरी तरफ रानी कौवी भी अपने बेटे के आ जाने से बहुत ज़्यादा खुश थी।
हाय रे कालू जी, देखे तो हमारा मासूम सा बेटा कितना सुंदर है, बिल्कुल मुझ पर गया है। मेरा बेटा, मेरा मासूम राजू कौवा। नहीं कालू जी, मैं अपने बेटे को बहुत चालाक बनाऊंगी ताकि ये जंगल के दुष्ट पक्षियों और मीनू चिड़िया को सबक सिखा सके। हाँ, तुमसे मुझे कोई अच्छी उम्मीद भी नहीं थी। चलो मैं जा रहा हूँ।
ये बोलकर कालू कौवा अपने घर से बाहर चला जाता है।
बहुत सुन लिया, बहुत सुन लिया मैंने मीनू चिड़िया मीनू चिड़िया। अब मीनू चिड़िया की ये खुशी मैं ख़त्म कर दूँगी।
बस रानी कौवी एक बड़ा चाकू उठाती है और मीनू चिड़िया के घर की तरफ़ निकल जाती है।
मेरे प्यारे बेटे, मम्मा बस आपके लिए अभी भोजन लेकर आती हैं। आप बस मेरा इंतज़ार करो और हाँ, बिल्कुल शैतानी मत करना।
ये बोलकर मीनू चिड़िया अपने बेटे के लिए भोजन लेने चली जाती है। मीनू चिड़िया के जाते ही रानी कौवी बड़ा सा चाकू लेकर घर में घुस आती है।
अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? नन्हे चिड़े, तुम्हें मैं मार डालूँगी। मम्मा मम्मा मुझे बचाओ, ये गंदी कौवी मुझे मार डालेंगी।
रानी कौवी गुस्से में मानो चिड़े पर चाकू से दो वार करती है और बेचारे मानो चिड़े के दोनों पर काट देती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप सबको इस कहानी का अगला भाग देखना है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा।
रानी, तुम बबलू चील को तो बहुत अच्छे से जानती होगी ना कि वे कितना ज़्यादा खतरनाक है। कुछ समय पहले उसने हमारे जंगल में कितनी तबाही फैला दी थी, कितने पक्षियों को मारा था उसने। पर अब ना जाने वे बबलू चील कहाँ जाकर छुप गया है। मिट्टू महाराज ने उसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, पर वे तो मिलता ही नहीं। हाँ कालू जी, मैं जानती हूँ उसे, बहुत ज़्यादा खतरनाक है वो, पर उसकी जो पत्नी बाजू चील है ना, वो भी कोई कम नहीं। वो तो बस हर समय हमारे जंगल के पीछे ही पड़ी रहती है। पर रानी, वो जो बाजू चील है ना, वो बहुत अमीर है, उसके पास पैसा ही पैसा है। तुम्हें तो पता है ना कि मैंने जंगल में नौकरी कहाँ कहाँ नहीं ढूंढी, पर मुझे काम है कि मिलता ही नहीं। इसीलिए अब मैं बाजू चील के पास जाऊँगा, क्या पता उससे मुझे कोई काम मिल जाए। पर कालू जी, उसने अगर आपको कोई नुकसान पहुँचा दिया तो क्या होगा? अरे कुछ नहीं होगा, वो मेरे साथ कुछ नहीं करेगी। अच्छा चलो, मैं आता हूँ बाजू चील से मिलकर।
ऐसा बोलकर कालू कौवा बाजू चील से मिलने पहाड़ों की तरफ़ चला जाता है।
क्या हुआ बाजू चील, बहुत ज्यादा परेशान लग रही हो। तुम्हारे पास तो इतना पैसा है, तो परेशान क्यों हो तुम? पैसे तो मेरे पास बहुत है कौवे, पर पैसों का क्या मैं अचार डालूँगी? मुझे तो शिकार मिलता ही नहीं, जिस कारण मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। तो क्या हुआ बाजू चील, तुम चिंता क्यों करती हो? मैं हूँ ना, मैं तुम्हारे किस काम आऊँगा। मैं बस तुम्हारे लिए रोजाना जंगल से एक पक्षी को ले आऊँगा और बदले में बस तुम मुझे सिर्फ सौ रुपये दे दिया करना। क्या सच में कौवे, ये तो बहुत अच्छा हो जाएगा। बस ठीक है, तुम मेरे लिए रोजाना एक पक्षी का शिकार करके ले आना और मैं बदले में तुम्हें सौ रुपये दे दिया करूँगी। तो ठीक है बाजू चील, फिर मैं कल आता हूँ एक पक्षी को लेकर। कालू अंकल, आप सुबह ही किसी पक्षी का शिकार करके ले आना, क्योंकि मुझे और मम्मा को सुबह सुबह ही भूख लग जाती है। हाँ हाँ बेटा, मैं सुबह सुबह ही ले आऊँगा किसी पक्षी को, तुम चिंता ही ना करो।
ऐसा बोलकर कालू कौवा वापस अपने जंगल चला जाता है।
दोस्तों, क्या आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया? तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगली सुबह कालू कौवा एक पक्षी का शिकार करके बाजू चील के पास आता है। ये देखकर तो बाजू चील बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाती है।
अरे वाह कौवे अंकल, आप तो वाकई में बहुत ज़्यादा चालाक निकले। सुबह सुबह ही पक्षी का शिकार करके ले आए।
कालू कौवा अपना काम करके बाजू चील से सौ रुपए लेकर वापस अपने जंगल चला जाता है।
ये देखो रानी, मेरी पहली कमाई। अब मैं रोज़ाना इसी तरह बाजू चील से सौ सौ रुपए कमाता रहूँगा और फिर देखना मैं जल्दी कितना ज़्यादा अमीर बन जाऊँगा। ये तो बहुत ज़्यादा गलत काम है कालू जी, ये आपको नहीं करना चाहिए। मैं तो कहती हूँ अभी के अभी छोड़ दें ये काम। नहीं नहीं, ये काम तो अब मैं सारी ज़िंदगी करूँगा क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा अमीर बनना है।
अगली सुबह कालू कौवा फिर से एक बुलबुल को पकड़कर बाजू चील के पास लाता है।
ये लो बाजू चील, आज मैं तुम्हारे लिए बुलबुल का मांस लेकर आया हूँ, खाओ इसे मज़े से। ये सब तो ठीक है कौवे, पर मेरी एक बात समझ में नहीं आती, तुम रोज़ाना जो पक्षी लेकर आते हो वो पहले से क्यों मरा हुआ होता है? तुम्हें तो पता है ना कि मुझे पक्षियों को मारकर खाने में कितना ज़्यादा मज़ा आता है। बाजू चील, मैं तुम्हारे पास ज़िंदा पक्षी नहीं ला सकता क्योंकि ज़िंदा पक्षी लाना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, इसीलिए पहले से ही मैं उस पक्षी को जहर देकर मार देता हूँ और फिर वे पक्षी आसानी से तुम्हारे पास ले आता हूँ और इस तरह कोई मुझ पर शक भी नहीं करता। जबरदस्त, बहुत बढ़िया कौवे, बस तुम इसी तरह रोजाना मुझे एक पक्षी का मांस लाकर देते रहो और फिर देखना मैं तुम्हें कुछ ही दिनों में कितना ज़्यादा अमीर बना दूँगी।
अब तो रोजाना ही कालू कौवा किसी न किसी पक्षी का मांस लाकर बाजू चील को दे देता था और ये काम करके कालू कौवा वाकई में बहुत ज़्यादा खुश था।
अरे कालू कौवे, आजकल कहाँ हो? इतने दिनों बाद नजर आ रहे हो तुम मुझे। लगता है जंगल से बाहर जाकर कोई काम कर रहे हो, है ना? हाँ हाँ, यही समझो मीनू चिड़िया, वो पड़ोस के जंगल में एक सेठ है ना, उनके घर पर काम कर रहा हूँ मैं आजकल। अच्छा चलो मीनू चिड़िया, मैं अब चलता हूँ, फिर मिलूंगा।
मीनू चिड़िया से झूठ मूठ बोलकर कालू कौवा अपने घर चला जाता है।
ये ले कालू जी, मैंने आपके लिए भोजन बना दिया है, अब जल्दी से खा लें, फिर मुझे बर्तन भी धोने हैं जाकर। नहीं रानी, मुझे अभी बाजू चील के पास जाना है, बहुत जरूरी काम है, मैं आता हूँ बस थोड़ी देर में। अरे पर सुबह ही तो गए थे ना आप, तो फिर दोबारा क्यों जा रहे हैं? आता हूँ ना मैं, कुछ जरूरी काम है इसलिए जा रहा हूँ।
फिर कालू कौवा शाम को दोबारा बाजू चील के पास जाता है।
अरे कौवे दोबारा से आ गए, क्या एक और पक्षी का मांस लेकर आए हो क्या? अरे नहीं बाजू चील, मैं तो तुम्हें एक बात बताने आया हूँ जिसे सुनकर तुम बहुत ज्यादा खुश हो जाओगी। अच्छा तो फिर बताओ बताओ जल्दी, क्या बात है वो? बाजू चील, रोजाना हमारे जंगल के सब बच्चे मिलकर एक साथ स्कूल जाते हैं। बस मैंने ये सोचा है कि कल मैं उन सारे बच्चों को किसी भी तरह तुम्हारे पास लेकर आ जाऊंगा और फिर आराम से बैठकर तुम उन बच्चों को खाती रहना। पर हाँ, उन बच्चों के बदले में मैं तुमसे बहुत सारे पैसे लूंगा। हाँ हाँ कौवे, मैं तुम्हें दे दूंगी, तुम जितने पैसे मांगोगे मैं तुम्हें दूंगी। बस तुम कल किसी भी तरह उन सब बच्चों को मेरे पास लेकर आ जाओ। कल तो मैं और मेरा बेटा मिलकर पार्टी करेंगे, पार्टी, और खूब मजे से बच्चों का मांस खाएंगे।
दोस्तों, इस कहानी का अगला भाग देखने के लिए कल तक का इंतज़ार करें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये वाला भाग आप सबको कैसा लगा। मीनू चिड़िया अपने परिवार के साथ बहुत ज़्यादा खुश रहती थी।
याद है मीनू चिड़िया तुम्हें वो वक्त जब हमारी नई नई शादी हुई थी और हम कितने ज्यादा गरीब हुआ करते थे। भोजन भी हमें बाहर से ढूंढना पड़ता था और कभी-कभी तो हम भूखे भी सो जाते थे। परंतु आज हम दोनों ने कड़ी मेहनत करके अपना ये बड़ा सा घर बना लिया और तो और आज हमारा अपना एक टमाटरों का खेत भी है। हाँ सुनो चिड़ी, मैं आपसे कहती थी ना कि हमें मेहनत का फल जरूर मिलेगा। मम्मा, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा ना तो मैं भी आप दोनों की तरह बहुत मेहनत करूंगा और एक दिन बहुत ज्यादा कामयाब बन जाऊंगा। हाँ हाँ मानो चिड़े, क्यों नहीं, आखिर तुम बेटे किसके हो?
अब मीनू चिड़िया के परिवार में सिर्फ खुशियां ही खुशियां थीं और सोनू चिड़ा अपने टमाटर के खेत में काम करके काफ़ी ज़्यादा मुनाफा भी कमा लेता था। इसी जंगल में एक उल्लू सेठ भी रहता था जो कि जंगल में सबसे ज़्यादा अमीर हुआ करता था। उल्लू सेठ को जो पक्षी पसंद नहीं होता था या फिर उसके काम के बीच में आ जाता तो उल्लू सेठ उसकी सुपारी देकर उसे मरवा देता था।
नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा अब उसे। जब से उस सोनू चिड़े ने अपना टमाटर का खेत बनाया है, कोई भी पक्षी अब मेरे टमाटर खरीदता ही नहीं। मेरी कमाई दिन ब दिन कम होती जा रही है। पूरे जंगल में सिर्फ मेरे ही खेत के टमाटर चलते थे, परंतु आज सोनू चिड़े ने सब पक्षियों को अपना बना लिया है और सब पक्षी सिर्फ सोनू चिड़े से ही टमाटर खरीदते हैं। काश कि अगर मैंने उस दिन उधार पर सोनू चिड़े को टमाटर की बोरियां ना दी होती तो आज सोनू चिड़े का अपना टमाटरों का खेत ना होता। पर कोई बात नहीं, इस उल्लू सेठ के रास्ते में जो भी आता है उल्लू सेठ उसे मसल के रख देता है। आने दो कल कालू कौवे को, बात करता हूँ उससे। इस सोनू चिड़े का तो अब मुझे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा।
अगले दिन उल्लू सेठ कालू कौवे को अपने पास बुलवाता है।
अरे क्या बात है उल्लू सेठ, क्या दोबारा किसी पक्षी की सुपारी देनी है? कुछ तो रहम करो उन मासूम पक्षियों पर।
नहीं, उल्लू सेठ के पास रहम के अलावा सब कुछ मिलता है। कालू कौवे, मुझे तुम्हें एक और पक्षी की सुपारी देनी है।
कौन है वे बेचारा पक्षी जिसकी मौत का समय आ गया है?
कालू कौवे, वे हमारे जंगल का सोनो चिड़ा है। वे मेरे कारोबार के बीच में बहुत आ रहा है, जिस कारण मेरी कमाई अब बहुत ज़्यादा कम हो गई है। तुम्हें उसका खात्मा जल्द से जल्द करना है। और हाँ, याद रहे, सोनो चिड़े को मारकर उसका भी टमाटर का खेत भी जला देना है तुम्हें।
हाँ ये सब तो मैं कर लूँगा उल्लू सेठ, परंतु आपको तो पता है ना कि आजकल महँगाई आसमानों को छू रही है।
हाँ हाँ समझ गया कालू कौवे, मिल जाएँगे तुम्हें तुम्हारे पैसे, और वे भी पहले से ज़्यादा। तुम बस जाओ और जाकर मेरा काम जल्द से जल्द करो।
फिर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है।
रानी रानी, एक बहुत ही खुशी की खबर है। मुझे उल्लू सेठ ने एक और पक्षी की सुपारी दी है और बदले में वे मुझे दुगने पैसे देने वाले हैं। देखना रानी, इस बार तो हम बहुत बड़ी पार्टी करेंगे, बहुत मज़े करेंगे हम तो। ओहो, कालू जी, कौन है वे बेचारा पक्षी जिसकी मौत का समय आ गया है? वे पक्षी सोनो चिड़ा है, क्योंकि वे सोनो चिड़ा उल्लू सेठ के काम के बीच में आ रहा है, इसीलिए उल्लू सेठ उसे मरवाना चाहते हैं। हाय रे कालू जी, बेचारा सोनो चिड़ा कितना शरीफ पक्षी है, उसके साथ तो ऐसा मत करें। और हाँ, जब मीनू चिड़िया को ये बात पता लगेगी तो वे ये सदमा कैसे बर्दाश्त करेगी? मुझे किसी पक्षी के दुख से कोई मतलब नहीं, मुझे तो बस मेरे पैसे चाहिए। मैंने आपको कितनी बार मना किया है कालू जी कि ये गलत काम छोड़ दें। आपने ना जाने अब तक कितने पक्षियों को मारकर उनके परिवार वालों की जिंदगियाँ बर्बाद कर दी हैं। बस करो रानी, तुम मुझे ये रोज रोज का भाषण मत दिया करो, मैं इस काम को कभी नहीं छोड़ूँगा।
अगले दिन सोनू चिड़ा अपने काम पर जाने के लिए निकल रहा था।
सोनू चिड़ी, आज आप काम से जल्दी आ जाइएगा। याद है ना आपको, आज आपका जन्मदिन है और आज मैं आपके लिए खुद केक बनाऊँगी। ठीक है ठीक है मीनू चिड़िया, मैं काम खत्म करके जल्दी आ जाऊँगा।
ऐसा कहकर सोनू चिड़ा अपने खेत में काम करने चला जाता है। बस कुछ ही देर में कालू कौवा एक बड़ा सा चाकू लेकर सोनू चिड़े के पास आता है।
अरे कालू कौवे, तुम यहाँ मेरे खेत में, क्या बात है भाई, और ये इतना बड़ा चाकू क्यों लेकर आए हो? वो सब तुम्हें अभी खुद समझ आ जाएगा सोनू चिड़े। क्या बात है कालू कौवे, मैं कुछ समझा नहीं। कोई बात नहीं यार, मैं तुम्हें अभी समझाता हूँ।
कालू कौवा उस बड़े से चाकू से सोनू चिड़े पर ज़ोर से वार करता है और वे सोनू चिड़ा उसी समय मर जाता है।
हो गया काम तमाम, अब बस जल्दी से इसके खेत को जला डालता हूँ।
कालू कौवा पूरे खेत में पेट्रोल डालकर आग लगा देता है और फौरन वहाँ से भाग जाता है।
अरे अरे मीनू चिड़िया, जल्दी चलो, तुम्हारे खेत में आग लग गई है।
हाय रे, ये क्या कह रहे हो तुम तोते? ऐसा कैसे हो सकता है?
मीनू चिड़िया तोते के साथ फौरन अपने खेत में आती है तो क्या देखती है, सोनू चिड़ा तो मरा हुआ था और उसका काफी ज्यादा खून भी निकल रहा था।
हाय रे सोनू चिड़े, सोनू चिड़े उठे, ये खून कैसे निकल रहा है आपका? क्या हो गया आपको?
लगता है मीनू चिड़िया किसी ने सोनू चिड़े पर हमला किया है, बहुत बड़ा घाव है इसके शरीर पर।
हम अब आपके बगैर कैसे रहेंगे? मैं तो आपका कब से इंतजार कर रही थी कि कब आप घर आएं और कब हम आपका जन्मदिन मनाएं।
मीनू चिड़िया, जरूर किसी को सोनू चिड़े और इसके खेत से दुश्मनी होगी, तभी तो इसके खेत को भी आग लगा दी।
ये सब जिस पक्षी ने भी किया है, देखना तोते वो भी खुश नहीं रहेगा, उसे भी एक दिन इसकी सजा जरूर मिलेगी।
अब बस सोनू चिड़े की मौत को कुछ दिन गुजर जाते हैं। अब तो मीनू चिड़िया काफी ही ज्यादा गरीब हो चुकी थी और वहीं कालू कौवा सोनू चिड़े को मारकर उसी के पैसों से स्वादिष्ट भोजन खा रहा था।
मीनू चिड़िया, ये तुम अपने बेटे के साथ कहाँ जा रही हो?
रानी कौवी, मेरा तो कुछ नहीं बचा इस जंगल में, इसीलिए मैं इस जंगल को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर अपने भाई के पास जा रही हूँ।
अच्छा ठीक है मीनू चिड़िया, तुम जाओ और अपना और अपने बेटे का ख्याल रखना।
बस अब मीनू चिड़िया हमेशा हमेशा के लिए जंगल को छोड़कर चली जाती है। कुछ दिन बाद उल्लू सेठ दोबारा से कालू कौवे को किसी नए पक्षी को मरवाने के लिए बुलाते हैं।
अरे क्या बात है उल्लू सेठ, अब किस पक्षी से मसला हो गया?
कालू कौवे, कल इस जंगल में मेरा भाई आने वाला है और वे जायदाद में अपना हिस्सा मांग रहा है, पर मैं उसे हिस्सा नहीं देना चाहता। इसीलिए कल जब मेरा भाई इस जंगल में आए तो तुम उसे किसी भी तरह मार देना, ताकि मैं उसे उसका हिस्सा ना दूं।
ठीक है उल्लू सेठ, आपका काम हो जाएगा।
कालू कौवा ये खबर सुनकर फौरन रानी कौवी के पास जाता है और आकर रानी कौवी को सब बताता है।
कालू जी, मेरे भाई ने मेरे साथ बहुत गलत किया, जो मेरी शादी आप जैसे कातिल पक्षी के साथ करा दी।
रानी बस करो यार, मैं जो कर रहा हूँ मुझे करने दो, मैं इसमें बहुत ज्यादा खुश हूँ।
अगले दिन दूसरे जंगल में उल्लू सेठ का भाई अपनी पत्नी से कहता है,
पत्नी जी, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं, इसीलिए मैं इतनी दूर दूसरे जंगल अपने भाई के पास नहीं जा सकता।
हाँ तो ठीक है पति जी, आप कल चले जाना, आज आप आराम कर लें बस।
वहीं उल्लू सेठ बाजार से अपने लिए एक काला चश्मा और अपने लिए एक बड़ा सा कैप लेकर आते हैं।
वाह भाई, ये चश्मा और ये टोपी कितना ज्यादा अच्छा है, जब मैं इसे पहनूंगा तो और भी ज्यादा हैंडसम लगूंगा।
फिर जल्दी से उल्लू सेठ वे काला चश्मा और वे टोपी पहन लेता है। तभी कालू कौवा उल्लू सेठ के घर में खिड़की से झांकता है।
बाप रे बाप, ये तो बिल्कुल उल्लू सेठ जैसा लग रहा है। अरे मैं भी कितना बुद्धू हूँ, उल्लू सेठ का भाई है तो उल्लू सेठ जैसा ही होगा ना। चलो देरी नहीं करता, अभी अंदर जाकर उल्लू सेठ के भाई का काम तमाम कर देता हूँ।
फिर वे कालू कौवा अपना चाकू लेकर घर के अंदर आता है।
बस बहुत जी लिया तुमने, अब तुम मुझसे नहीं बच पाओगे।
अरे अरे, ये चाकू मेरे पास क्यों लाए हो? ये तुम क्या कर रहे हो?
तुम्हारी मौत का समय आ गया है, अब तुम नहीं बचोगे।
फिर वे कालू कौवा अपना चाकू उल्लू सेठ के पेट में घोंप देता है।
आ आ, कालू कौवे कालू कौवे, ये क्या किया तुमने? कितने सालों से तुम मेरा नमक खा रहे हो और आज तुमने अपने उल्लू सेठ को ही मार दिया।
हाय रे, क्या आप उल्लू सेठ हो? ये मैंने क्या कर दिया? मैं कितना बुद्धू हूँ, मैंने ही उल्लू सेठ को मार दिया।
बस तभी रानी कौवी कबूतर सैनिक को लेकर वहां पर आ जाती है।
सैनिक जी पकड़ ले इसे, यही मेरा पति है। इसने अब तक न जाने कितने मासूम पक्षियों की जान ले ली। आप इसे पकड़ लें और इसे कड़ी से कड़ी सजा दें।
कालू कौवे, अब तुम नहीं बचोगे। देखना, मैं मिट्टू महाराज से कहकर तुम्हें सारी ज़िंदगी कैद रखूँगा।
बस इस तरह कालू कौवा हमेशा हमेशा के लिए पिंजरे में कैद हो जाता है और इस तरह इसे अपने बुरे कर्मों की सज़ा मिल जाती है। और वहीं उल्लू सेठ भी अपने अंजाम को पहुंच चुका था।